Welcome again to Microb Talk, your own YouTube channel, and I am Himanshi once again with you. तो आज जैसे कि आपको थंबनेल देख करके पता ही चल गया होगा हम क्या करने वाले हैं, Gram staining करने वाले हैं। तो Gram staining हम किसकी करने वाले हैं, ये हमारी पेट्री प्लेट है। ओके, bacteria के लिए करते हैं हम Gram staining. तो ये क्या है, पेट्री प्लेट जिससे हम अपना कल्चर लेंगे यानी कि bacteria लेंगे। ओके, देन हमें चाहिए दूसरा स्प्रिट लैम्प। ओके, देन ये इनोक्यूलेशन लूप जिससे हमें bacteria को क्या करना है, इनोक्यूलेट करना है अपनी स्लाइड पर। देन हमें चाहिए होगी एक क्लीन स्लाइड, कुछ ड्रॉपर स्टेन लेने के लिए, और जिनसे स्टेन करना है टू दो स्टेन यूज़ होते हैं। Okay, primary stain crystal violet, then gram Gram's iodine, then decolorizing agent यानी कि सेवेंटी परसेंट अल्कोहल। ओके, देन हमें चाहिए होता है safranine जो कि क्या है, सेकेंडरी स्टेन है Gram staining में। ओके, इसको काउंटर स्टेन भी बोलते हैं। यहाँ पे मैंने अगेन ये दूसरी बोतल ली है, किसकी, सेवेंटी परसेंट अल्कोहल की। ओके, और ये है मेरा टैप वाटर जिससे मैं अपनी स्लाइड्स को वॉश करूँगी। ये है हमारा क्या, ये हमारा नॉर्मल डिस्टिल वाटर है जो मुझे किस लिए चाहिए होगा, यस, अपनी स्मेयर बनाने के लिए चाहिए होगा। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, ये है मेरी staining tray. Okay, staining tray में मुझे क्या करना है, अपनी स्लाइड को प्लेस करना है जिससे कि यहाँ पे सारे आसपास क्या ना हो, गंदगी ना हो। आप देख सकते हैं मेरी ट्रे बड़ी है तो मैंने उसको क्या किया है, इसे हाफ में डिवाइड कर लिया एक बड़े ग्लास रोड की हेल्प से, और क्या यहाँ पे दो छोटे ग्लास रोड लगा दिए हैं। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मुझे क्या करना है, जो मेरी एक क्लीन स्लाइड है उसको प्लेस कर देना है अपनी जो ये ग्लास रोड का मैंने अरेंजमेंट बनाया है इस पर। और इसमें क्या करना, वन ड्रॉप ऑफ वाटर लेना होगा, डिस्टिल वाटर। क्यों? क्योंकि ये किस में है, मेरा जो कल्चर है सॉलिड स्टेट में, अगर ये लिक्विड स्टेट में होता तो मुझे वन ड्रॉप ऑफ वाटर लेने की ज़रूरत नहीं होती, तभी मेरी अच्छे से स्मेयर बन पाएगी। ओके, तो मैं आपको सॉलिड स्टेट से जो है मीडिया ले रही हूँ, सॉलिड मीडियम में है कल्चर है जो मेरा, तो मैं क्या कर रही हूँ, वन ड्रॉप ऑफ वाटर ले रही हूँ। डिस्टिल वाटर यहाँ पर मुझे यूज़ करना है क्योंकि डिस्टिल वाटर में कोई भी बैक्टीरियल ग्रोथ नहीं होती है। ओके, तो अभी मुझे क्या करना है, अपनी जो हमारी इनोक्यूलेशन लूप है उसको क्या कर लेना है, रेड हॉट कर लेना है अच्छे से। ओके, एंड रेड हॉट करने के बाद इसको हल्का सा हमें कूल डाउन करना है। ओके, कूल डाउन करने के बाद मुझे क्या करना है, ये जो प्लेट है इसमें से मुझे एक कॉलोनी को हल्का सा पिक करना है। ओके, ध्यान रहे मास्क होना चाहिए हमेशा आपके मुंह पर। ओके, ये तो मैंने हल्की सी कॉलोनी पिक की है, इसको मैं क्या करूँगी, जो भी स्लाइड है इसमें मैंने वन ड्रॉप ऑफ वाटर ले रखा है, इसके साथ मिक्स करूँगी अच्छे से। ये क्या है, इस स्टेप को हम क्या बोलते हैं, स्मेयर फॉर्मेशन। ये फर्स्ट स्टेप होता है हमारे Gram staining का। इसको अच्छे से क्या करना है, स्प्रेड करना है वाटर में। बेसिकली हम कह सकते हैं कि अपनी कॉलोनी को वाटर में मिक्स कर रहे हैं हम यहाँ पर।
और अभी हमें क्या करना है, इसको जो इनोकुलेशन लूप है उसको वापस से रेड हॉट करके रख देना है, जिससे इसमें जो भी bacteria होंगे वो किसी और को इन्फेक्ट ना कर सकें। ओके, तो ये रेड हॉट होके मैं रख दे रही हूँ। और इसको क्या करना है, स्प्रिट लैम्प की हेल्प से मुझे क्या कर लेना है, यस, ड्राई कर लेना है। इसको बोलते हैं हम हीट फिक्स। ये स्टेप टू होता है Gram staining का। तो हीट फिक्सिंग का क्या तरीका होता है, स्लाइड को फ्लेम पर रखना है, देन रिमूव करना है। इससे क्या होगा, धीरे धीरे जो हमारा वाटर है वो ड्राई अप हो जाएगा और मेरी जो स्मेयर है वो फिक्स हो जाएगी। बेसिकली स्टेप में हम क्या करते हैं, जो bacteria है उनको किल करते हैं, क्योंकि जो हम स्टेन करते हैं वो हमेशा किससे करते हैं, डेड सेल्स को करते हैं। कुछ ऐसे टेक्निक्स भी हैं जिससे हम लिविंग सेल को भी स्टेन कर सकते हैं, बट Gram staining में हम डेड सेल को स्टेन करते हैं। तो ये देखिए मेरी स्टेन जो हमारी स्मेयर है वो क्या हो रही है, धीरे धीरे करके ड्राई हो गई है। अब मुझे क्या करना है, इसमें आफ्टर ड्राई इसमें क्रिस्टल violet को जो मेरी स्मेयर बनी है, ये देखिए स्मेयर बनी है, ओके, इसको क्या करना है, यस, ये देखिए ड्राई हो गया ना यहाँ से वाटर, तो यहाँ पर एक स्मेयर बन गई है, इसको हम कहते हैं हीट फिक्स स्मेयर। ओके, इसमें मुझे क्या करना है, पूरी स्मेयर को अच्छे से कवर करना है क्रिस्टल violet से। तो मैं वापस से इसको प्लेस कर देती हूँ अपनी स्टेनिंग ट्रे में। ओके, और मुझे इसमें क्या डालना है, one drop of crystal violet डालना है। तो ये देखिए मैं क्रिस्टल violet ऐड कर रही हूँ अपनी स्मेयर पर। मेरी स्मेयर अच्छे से कवर होनी चाहिए, इतना क्रिस्टल violet मुझे इसमें डालना है। ओके, तो ये देखिए अब मुझे क्या करना है, क्योंकि ये मैंने क्रिस्टल violet इसमें अप्लाई कर दिया है तो मुझे इसको थोड़ा टिल्ट कर देना है और अपनी स्मेयर को अच्छे से क्या कर देना है, कवर कर देना है क्रिस्टल violet से। तो ये देखिए ये मेरी स्मेयर है वो अच्छे से क्या हो गई है, कवर हो गई है। ओके, तो मुझे वेट करना है थर्टी सेकेंड का। तो मिलते हैं थर्टी सेकेंड बाद। फिर इसको हमें क्या कर देना है, ड्रेन कर देना है जितना भी क्रिस्टल violet है, एंड देन वॉश कर देना है with the help of distil water. तो अभी ये जो मेरी स्मेयर है वो क्या हो गई है, अच्छे से कवर हो गई थी। देन मैंने इसको थर्टी सेकेंड के लिए छोड़ दिया है। तो अभी क्या करना है, इसको मेरे को ड्रेन करना है अच्छे से क्रिस्टल violet को। और मैं क्या कर सकती हूँ, यहाँ पे देखिए डिस्टिल वाटर भी यूज़ कर सकती हूँ और कौन सा टैप वाटर भी यूज़ कर सकती हूँ। ठीक है, तो मुझे क्या करना है, सिंपली इसको टिल करना है थोड़ा सा और क्या कर देना है, ऐसे वाटर को इस पर छोड़ देना है। तो इससे जो भी मेरा ये याद रहे कि डायरेक्टली जो हमारी स्मेयर है उस पर आप वाटर ना अप्लाई करें। ओके, नहीं तो क्या होगा, हमारी जो स्मेयर है वो भी क्या हो जाएगी, धुल जाएगी।
ये देखिए मेरी स्मेयर अच्छे से कवर हो गई है। ओके, इधर वाले पोर्शन में आप देख रहे हैं कुछ एक्स्ट्रा स्पॉट आ गए हैं स्टेन के, बट वहाँ पर मेरी स्मेयर नहीं है तो मुझे उसकी फ़िक्र नहीं है। ओके, तो फ़िलहाल मैं क्या करूँगी, यस इसको रख देती हूँ। और मुझे क्या करना है, इसमें ग्राम स्टेन जो ग्राम्स आयोडीन है, सेकंड जो हमारा रिएजेंट है Gram staining का, वो अप्लाई करना है with the help of a dropper. तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पर ग्राम्स आयोडीन ले लूँगी। ओके, आप सिंपल आयोडीन भी यूज़ कर सकते हैं। और आपको क्या करना है, with the help of a dropper आपको अप्लाई करना है। ये ये देखिए ड्रॉप वाइज आपको क्या कर देना है, डाल देना है। इससे क्या होगा, crystal violet and iodine complex बन जाएगा, जो कि मैं आपको बाद में अच्छे से समझाऊंगी, आप डिटेल में इसको ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। ओके, जब मैं आपको इसका principle बताऊंगी। तो ये आपको अप्लाई करना है वन मिनट के लिए। ओके, तो वन मिनट बाद हम मिलते हैं और देखते हैं कि हमारा ग्राम स्टेन जो हमने Gram staining में अपना डाला है ग्राम्स आयोडीन, उसने क्या किया है। तो वो भी मेरा एक मिनट पूरा हो गया है, ग्राम्स आयोडीन ने अंदर कॉम्प्लेक्स बना लिया होगा। तो अभी मुझे क्या करना है, बेसिकली ग्राम्स आयोडीन को भी क्या कर देना है, ड्रेन आउट कर देना है। तो ये ड्रेन हो गया है और अब मुझे क्या करना है, इसको वॉश करना है with the help of alcohol. तो मैं क्या करूँगी, पहले थोड़ा सा अल्कोहल इसमें डाल दूँगी। ये देखिए मेरी स्लाइड। तो इससे क्या होगा, जो भी हमारा क्रिस्टल violet, क्योंकि अल्कोहल क्या होता है, डीकलराइजिंग एजेंट की तरह वर्क करता है इसमें, तो क्या होगा, ये जितना भी स्टेन निकलना होगा वो लूज़ हो जाएगा और वो निकल जाएगा। अब हमें क्या करना है, धीरे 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 क्या करना है, इसको ड्रेन आउट कर देना है। और ये हमें तब तक डालना होता है जब तक क्या हमारा अल्कोहल जो है वो पूरी तरह से क्रिस्टल violet को रिमूव ना कर दे, जितना भी सेल को रिमूव करना है। और एंड में हमें बिल्कुल क्लीन क्या दिखेगा, वाटर दिखेगा, या फिर हम कह सकते हैं क्लीन ट्रांसपेरेंट अल्कोहल दिखेगा। तो अभी क्या है, मेरा अल्कोहल क्लीन हो गया है और ये स्लाइड ने जितना भी एक्स्ट्रा इसको अल्कोहल को रिमूव करना था, या हम कह सकते हैं क्रिस्टल violet को रिटेन करना था, मेरे बैक्टीरियम ने कर लिया है। बाकी के क्या हो गए हैं, रिमूव हो गए हैं। तो अभी हम थोड़ी देर के लिए वेट करते हैं और देन इसमें अप्लाई करेंगे safranine. ओके, क्या अप्लाई करना है हमें, safranine. यहाँ पर स्टेज में हम क्या कर सकते हैं, with the help of blotting paper हम इसको थोड़ा सा क्लीन कर सकते हैं स्लाइड को अपनी, जिससे जो हम safranine अप्लाई करेंगे वो हमें क्लियरली दिख सके स्लाइड ये। तो अभी मुझे क्या करना है, अप्लाई करना है क्या, safranine. ओके, कैसे, ड्रॉप वाइज। तो मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पर safranine अप्लाई कर रही हूँ अपनी स्मेयर पर अच्छे से ड्रॉप वाइज, और इसको कितनी देर के लिए रखना है, थर्टी सेकेंड्स के लिए रखना है। ओके, तो ये देखिए ये क्या हो गया है, safranine मैंने अप्लाई कर दिया है। ओके, तो मैं इसको भी थोड़ा घुमा लेती हूँ जिससे ये मेरी स्मेयर पर अच्छे से क्या हो जाए, कवर हो जाए। थर्टी सेकेंड्स के लिए रखना है। ओके, थर्टी सेकेंड्स बाद हमें वापस इसको क्या करना है, ड्रेन आउट कर देना है। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ इस स्टेज में मैं आपको बोलूँगी, जब भी आप कोई भी स्टेन करें तो आपको क्या करना चाहिए, ग्लव्स पहनने चाहिए, नहीं तो हाथ क्या हो जाते हैं, गंदे हो जाते हैं बहुत ज़्यादा। ओके, सो अभी देखते हैं थर्टी सेकेंड के लिए। तो चलिए अभी हमारे थर्टी सेकेंड हो गए हैं पूरे। तो मैं क्या कर दे रही हूँ, इसको ड्रेन आउट कर दे रही हूँ और इसको वापस से वॉश कर लेती हूँ वाटर से। ओके, सिंपल टैप वाटर से कर सकते हैं हम वॉश। क्यों कर सकते हैं यहाँ पर, ज़रूरी नहीं है यहाँ पर डिस्टिल वाटर का यूज़ करना। क्यों नहीं है ज़रूरी, क्योंकि हमने जो अपने bacteria है वो पहले ही फिक्स कर दिया है, तो अभी हमें कंटेमिनेशन के कोई चांसेस नहीं है। ओके, और अब हमें क्या करना है, इसको ब्लो ड्राई कर लेने के, ब्लोटिंग पेपर की हेल्प से अच्छे से ड्राई कर देना है। एक और चीज़ जो मैं देखती हूँ नॉर्मल बच्चे करते हैं यहाँ पर गलती, वो क्या करते हैं, जब ड्राई करने का टाइम आता है, चाहे वो कॉटन से साफ़ करें या वैसे कॉटन का कम यूज़ करना चाहिए क्योंकि कॉटन के क्या आ जाता है, फाइबर्स आ जाते हैं। तो बच्चे क्या करते हैं कि सामने से पूरे में लगा देते हैं कॉटन, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। क्या करना चाहिए, हमेशा नीचे लगाना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, हमारी जो स्मेयर है वो भी क्या हो जाएगी, वॉश आउट हो जाएगी। तो चलिए अब इसको देख लेते हैं हम किसमें, with the help of microscope. एक और चीज़, पहले हम देखेंगे bacteria को फोर्टी फाइव एक्स पे, एंड then हम उसको किस पे देखते हैं, हंड्रेड एक्स पे, with the help of oil emulsion. तो अभी मैंने अपनी स्लाइड को प्लेस कर दिया है माइक्रोस्कोप में। ओके, तो मैं इसको ऑब्जर्व करूँगी। ओके, तो, तो मैं यहाँ पर भी ये स्लाइड ऐड कर रही हूँ जिससे मैं आपको समझा पाऊँ बेसिकली कि gram positive bacteria and gram negetive bacteria दिखते कैसे हैं इन माइक्रोस्कोप। तो ये आप देख पा रहे हैं, ये जो डॉट डॉट्स लाइक आपको स्ट्रक्चर दिख रही है, ये है Gram positive bacteria एंड ये हैं हमारे Gram negetive bacteria, जो किस कलर में दिखते हैं, पिंक कलर में दिखते हैं, क्योंकि ये safranine रिटेन करते हैं। एंड Gram positive bacteria क्या रिटेन करते हैं, यस क्रिस्टल violet रिटेन करते हैं, इसलिए क्या कैसे कलर के दिखते हैं हमें, यस purple कलर के दिखते हैं। अब क्या रीज़न है क्यों ये, क्यों Gram negetive हमेशा पिंक कलर के दिखते हैं and gram positive purple colour के दिखते हैं, इस बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो इसका रीज़न है इनकी सेल वॉल। ओके, अगर मैं आपको सेल वॉल दिखाऊं तो पहले जनरली मैं आपके साथ डिस्कस कर लेती हूँ एक बार कि cell wall of gram positive and gram negetive bacteria. जो Gram negetive bacteria होती है उसमें क्या होती है, एक आउटर मेम्ब्रेन होती है, लेकिन अगर हम Gram positive bacteria की बात करें तो इसमें कोई भी आउटर मेम्ब्रेन नहीं है। ओके, क्या नहीं है इसमें, कोई भी आउटर मेम्ब्रेन नहीं है। क्यों नहीं है इसमें आउटर मेम्ब्रेन?
क्योंकि ये किसकी कैरेक्टरिस्टिक है, Gram negetive bacteria की है। और इसके कंपेयर में अगर हम बात करें जो Gram negetive bacteria है उसमें पेप्टाइडोग्लाइकन की लेयर बहुत ज़्यादा क्या होती है, थिन होती है। लेकिन Gram positive में क्या है, ये लेयर बहुत ही ज़्यादा कैसी होती है, थिक होती है। ये देख पा रहे हैं आप, ये सारे क्या हैं, ग्रीन ग्रीन जो मैंने कलर से दिखाया ये क्या है, पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर है, ठीक है। इसके साथ साथ Gram negetive bacteria में लिपोप्रोटीन्स होते हैं और ये क्या है इसकी साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये इसकी, ठीक है। Same in case of gram positive bacteria ये क्या है इनकी, यस प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। तो क्या होगा अगर हम बात करें कि इस जो हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर है, उसके बीच बीच में जो स्पेस होता है कहाँ पर, Gram positive bacteria में, वो क्या है, कम है एज़ कंपेयर टू अगर हम देखें कि जो पेरीप्लाज्मिक स्पेस है, ठीक है, वो किसमें, Gram negetive bacteria में ज़्यादा है, क्योंकि इसमें क्या है, आउटर मेम्ब्रेन है, इनर मेम्ब्रेन है, है ना, दो मेम्ब्रेन है ना, एक साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है और एक आउटर मेम्ब्रेन है जो कि लिपिड लेयर की बनी होती है, ओके, लिपिड बाय लेयर ही होती है। तो क्या होगा, इसके बीच में आप देख रहे हैं पोर्स क्या रहते हैं, हमेशा ज़्यादा रहते हैं। लेकिन अगर हम Gram positive bacteria की बात करें तो इसमें क्या है, पोर्स हमेशा कम रहते हैं। तो ये एक रीज़न है, ओके। तो मैं आपको बताती हूँ कि हमने प्रॉपरली कैसे स्टेन रिटेन कर रहा है ये। तो सबसे पहले हमने क्या लिया था, हमने लिया था purple कलर का क्रिस्टल violet, ओके। तो क्रिस्टल violet की ये मॉलिक्यूल्स हैं, सपोज़ हमने ऐड किया है सेल में, ओके, ये gram negative bacteria and then gram positive bacteria. तो क्या होगा, ये सेल के अंदर आएंगे, ओके, सेल रिटेन करेगी इसको। तो ये पहले जाएगा आउटर मेम्ब्रेन में, देन पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर में, एंड देन कहाँ जाएगा, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में। सिमिलरली Gram positive bacteria में भी होगा, क्रिस्टल violet सबसे पहले सेल के सराउंड में जाएगा, देन पेप्टाइडोग्लाइकन लेयर में, देन जो पेरीप्लाज्मिक स्पेस है उसमें, एंड देन प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, ओके। देन हम क्या डालते हैं, हम डालते हैं ग्राम आयोडीन जो कलरलेस होता है, तो मैं यहाँ पर ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ। एक और इम्पोर्टेंट चीज़ जो हमारा क्रिस्टल violet है, क्रिस्टल violet कैसा होता है, पॉजिटिवली चार्ज होता है, लेकिन जो हमारा ग्राम्स आयोडीन होता है वो कैसा होता है, नेगेटिवली चार्ज होता है। तो अब हम क्या करेंगे, डालेंगे क्या, Gram's iodine. So Gram's iodine क्या करेगा, कंबाइंड हो जाता है किसके साथ, क्रिस्टल violet के साथ, और कैसे वर्क करता है, एज अ मोर्डेंट वर्क करता है। तो ये भी जाएगा, पूरी सेल में जाएगा, ओके, ये भी जैसे कि क्रिस्टल violet गया था। अभी क्या होगा, ये क्या बनाएगा, एक कॉम्प्लेक्स बनाएगा, सी वी आई कॉम्प्लेक्स बोलते हैं जिसको हम, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है, डीकलराइजिंग एजेंट डालते हैं हम। डीकलराइजिंग एजेंट के लिए यहाँ पे मैं क्या यूज़ कर रही हूँ, यस मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ येलो कलर, ओके। तो ये मैंने डाला decolorizing agent. Similarly decolorizing agent मैंने किस में डाला है, Gram positive bacteria में डाला है।
अब क्या होगा, डीकलराइजिंग एजेंट डालने से जो डीकलराइजिंग एजेंट होता है वो क्या करता है, लिपिड में सोल्यूबल होता है। ओके, तो क्या होगा, डीकलराइजिंग एजेंट की हम यहाँ पे क्या यूज़ करते हैं, यस हम यहाँ पे यूज़ करते हैं अल्कोहल। ठीक है, वो भी क्या एक तरह का डीकलराइजिंग एजेंट है। तो उसकी वजह से क्या होगा, ये जो आउटर मेम्ब्रेन है, है ना, ये आउटर मेम्ब्रेन क्या है, पूरी तरीके से वॉश आउट हो जाएगी। ओके, ये रिमूव हो जाएगी। ओके, और in case of gram positive bacteria ये जो पूरा कॉम्प्लेक्स है वो कैसे रहेगा, एज इट इज़ ही रहेगा। ओके, अब इसमें पोर्स भी कम है। ओके, तो ये डीकलराइजिंग एजेंट डालने से इसमें क्या हो जाएगा, क्योंकि ऊपर पेप्टाइडोग्लाइकन स्ट्रक्चर है और ये कैसी है, बहुत ज़्यादा कंडेंस्ड है। मैं आपको पूरा रिमूव करके दिखा रही हूँ। ये क्या है, जो लिपिड है पूरा का पूरा ये बहुत ज़्यादा कंडेंस्ड फॉर्म में है। सॉरी, जो पेप्टाइडोग्लाइकन है वो कैसा है, बहुत ज़्यादा कंडेंस्ड फॉर्म में है और पोर का साइज़ भी कम है, तो वो क्या हो जाएगा, पोर लॉक हो जाएंगे। किसकी वजह से, यस, जो हमने डीकलराइजिंग एजेंट डाला था, क्योंकि जो हमारा अल्कोहल होगा उस पर एज अ डीहाइड्रेटिंग एजेंट काम करेगा। नाउ हमें जो नेक्स्ट स्टेन डालना है वो क्या डालना होता है अपना, वो हमें डालना है safranine. तो यहाँ पे मैं रेड कलर ले रही हूँ क्योंकि जो हमारी Gram positive Bacteria की पूरी सेल है वो उसमें क्या भर चुका है, अच्छे से क्रिस्टल violet भर चुका है। ओके, और वो लॉक भी हो चुका है। लेकिन क्योंकि आउटर मेम्ब्रेन अब रिमूव हो चुकी है तो इसकी वजह से अल्कोहल के साथ साथ हमारी जो Gram negetive bacteria है उससे सारा का सारा पोर्स के थ्रू क्या रिमूव हो जाएगा, पूरा का पूरा जो हमारा सी वी आई कॉम्प्लेक्स बना था, यानी कि crystal violet and iodine complex बना था, वो भी रिमूव हो जाएगा। अब हमें नेक्स्ट डालना है अपना क्या, यस safranine. क्योंकि Gram negetive bacteria है उसके पूरे के पूरे ये वाली लेयर हट चुकी है अभी यहाँ से, तो मैं इसको ऐसे कर देती हूँ, ओके, ब्लैक कलर से, ये एक आउटर लेयर नहीं है। ओके, अब मैंने इसमें क्या डाला है, safranine डाला है, तो ये क्या रिटेन कर लेगी, safranine, जो कि कैसे कलर की डाई है, pink blue sorry pink red colour की डाई है। तो ये क्या कर लेगी, Gram negetive की bacteria की जो सेल है वो क्या रिटेन कर लेगी, safranine रिटेन कर लेगी। लेकिन जो Gram positive Bacteria है, ओके, उसकी सेल पहले ही क्या हो चुकी है, उसके जितने भी पोर्स थे वो क्या हो चुके हैं, क्रिस्टल violet की वजह से क्या हो चुके हैं, लॉक हो चुके हैं। ओके, क्या हो चुके हैं, लॉक हो चुके हैं। तो अभी उसमें क्या नहीं जाएगा, यस, उसमें safranine बहुत कम अमाउंट में जाएगा। और अगर जाएगा भी, और अगर जाएगा भी तो अगर हम बात करें purple कलर में से, ओके एंड पिंक कलर में से किसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है? हमेशा purple कलर की इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। यहाँ मेरे पास purple पिंक कलर नहीं है तो मैंने यहाँ पर रेड कलर से दिखाया, इसलिए आपको ये थोड़ा डार्क दिख रहा है। तो इसकी वजह से क्या होगा, जो Gram positive Bacteria है अगर उसमें थोड़ा बहुत safranine भी गया होगा तो हमें, क्योंकि डार्क कौन सा कलर है, purple कलर है, तो हमें किसी कलर में दिखाई देंगे, purple कलर में दिखाई देंगे। ओके, सो नेक्स्ट यहाँ पे मैंने फिर से एक स्लाइड ऐड की है जिसमें मैं आपको gram positive and gram negetive bacteria दिखाने वाली हूँ। ये देखिए, इसलिए जो Gram negetive bacteria वो कैसे हैं, हमें पिंक कलर के दिखाई देते हैं, लेकिन जो Gram positive Bacteria हैं वो कैसे दिखाई देते हैं, purple कलर के दिखाई देते हैं। तो ये रीज़न था कि क्यों हमें क्या Gram positive Bacteria ऐसे दिखते हैं, Gram negetive bacteria ऐसे दिखते हैं। सो आई होप कि आज आपको इसका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। Bacteria क्या होता है उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहाँ से जा कर के देख सकते हैं अगर आप डिटेल में bacteria को समझना चाहते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको और अच्छे से gram positive and gram negetive bacteria में डिफरेंस बताऊं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि आप ऐसे उसको कैसे समझ सकते हैं या फिर मैं आपको उसको समझाऊंगी। ओके, तब तक के लिए इतना ही। Thanks for watching.